हरे कृष्णा, राधे राधे। तो भक्तों, आप सभी को हैप्पी मकर संक्रांति। और ये है आज सुबह के दर्शन पूजा के। और आज हम बताएंगे हमने सारा दिन क्या-क्या किया। और थोड़ी सी वीडियो मिल रही है आपको लेट, क्योंकि पूजा आरती तो सुबह ही हो गया था, लेकिन जो है दान पुण्य आज के दिन जो है पूरा दिन चलता रहता है, तो इसी वजह से वीडियो आने में थोड़ा सा लेट हो गया। तो ये पूजा की वीडियो तो सुबह ही बना ली गई थी, लेकिन अपलोड करने का टाइम नहीं मिला था, क्योंकि सुबह बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो मैंने ठाकुर जी का पंचामृत अभिषेक कराया था और पानी में तिल डाल करके ठाकुर जी को स्नान करा दिया। और अब यहाँ पर कर रही हूँ मैं पूजा आरती, क्योंकि त्यौहार कोई भी हो या दिन कोई भी हो, ठाकुर जी की पूजा आरती ज़रूर होनी चाहिए। और अब मैं दिखाती हूँ आपको अपनी रात की मेहनत। तो देखिए, ये हमने बनाई थी रात में बैठ के, मैंने और मेरे बेटे ने। तो हम लोगों ने काइट तैयार की थी, क्योंकि मार्केट में जो है कान्हा जी के लिए काइट मिली ही नहीं हमको कहीं। रात को दस बजे, साढ़े दस बजे तक जो है हम लोग ढूंढते रहे, लेकिन हमको काइट्स नहीं मिली। लेकिन फिर जब हम घर आए, फिर घर पे आके सारा काम वगैरह करने के बाद जब हम फ्री हुए, तो फिर रात में जो है बारह, बारह, साढ़े बारह बजे तक हमने बैठ के ये काइट तैयार की उनके लिए, क्योंकि ठाकुर जी को तो प्रॉमिस किया था पतंग देने का कि मकर संक्रांति पे हमारे ठाकुर जी पतंग उड़ाएंगे, लेकिन उनकी पतंग का इंतज़ाम नहीं हो पाया था। तो हमने इस तरह से जो है तैयारी की। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आपको जो है ये हैंडमेड काइट कैसी लग रही हैं, हमारी मेहनत सफल हुई या नहीं हुई। क्योंकि अगर आप लोग बता देंगे ना कि कैसी बनी है, कैसी सारी तैयारियां हुई हैं, तो ऐसा लगेगा कि ठाकुर जी को भी सब कुछ पसंद आ गया। तो यहाँ पर चलिए अब कर लेते हैं ठाकुर जी के भोग की तैयारी। तो मैं यहाँ पर दे रही हूँ कुछ ड्राई फ्रूट्स और मिश्री, और ठाकुर जी को तीन चार तरह के लड्डुओं का भोग लगाया है मैंने यहाँ पे, और गजक है और मूंगफली है। और अब मैं जो है सब में डाल दूँगी तुलसी पत्र। और ठाकुर जी को लड्डू बेहद पसंद है, तो मैंने जो है कोशिश की है कि ठाकुर जी के लिए लड्डू ज़्यादा रखे जाएं, जो कि ठाकुर जी आराम से अपनी पूरे दिन पतंग उड़ाएं, इंजॉय करें और भोग भी लगाते रहें, क्योंकि हमारे ठाकुर जी को भूख ज़्यादा लगती है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो छोटे बच्चे होते हैं उनको थोड़ी-थोड़ी देर पर भूख लगती रहती है। और यहाँ पर लाई हूँ मैं गरम-गरम दूध, इसमें डाल दिया है मैंने तुलसी पत्र, और ये मैं रख दूँगी ठाकुर जी के पास। तो ठाकुर जी जो है दूध का भोग लगाएंगे, लड्डुओं का भोग लगाएंगे, और फिर मैं करूँगी इनके लिए खिचड़ी तैयार, क्योंकि जब तक हमारे घर में ठाकुर जी को भोग नहीं लगता है तब तक हमारे घर का कोई भी सदस्य खाना नहीं खाता है। इसी वजह से जो है ना मैं पूजा वगैरह बहुत सुबह बहुत जल्दी कर लेती हूँ। तो दान के लिए हमने कंबल और हनुमान जी के मंदिर के लिए शॉल मंगा के रखी है, और जो है खिचड़ी मैं बनाकर भी बांटती हूँ, और कच्ची खिचड़ी का तो दान होता ही होता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि जब हम खिचड़ी बनाकर दान करते होंगे ना तो उन लोगों को और ज़्यादा अच्छा लगता होगा।
फिर मैं और मेरे हस्बैंड गए थे मंदिर, तो वहाँ पर जो है लाइटिंग प्रॉपर तरीके से नहीं जल रही थी, तो वो सारा कुछ फिर नया लगवा के आए, क्योंकि भगवान अंधेरे में रहें ये सब देख के ना अच्छा नहीं लग रहा था वहाँ पे। तो बस अब यहाँ पर जो है ठाकुर जी भोग लगाएंगे, थोड़ी देर में भोग यहीं रख दूंगी, उसके बाद जो है खिचड़ी का भोग लगेगा। तो चलिए खिचड़ी कर लेते हैं तैयार। तो यहाँ पर जो है मैं ये पूजा आरती की प्लेट हटा ले रही हूँ और देखिए मैं यहाँ पर लाई हूँ गर्मा गर्म खिचड़ी बना के। तो जो है मैंने इसमें ड्राई फ्रूट्स डाले हैं और घी है और दही के साथ मैं ठाकुर जी को खिचड़ी का भोग लगाऊंगी और उसके बाद जो है फिर घर में सभी लोग प्रसाद ग्रहण करेंगे। तो जो भी बड़े लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उन सभी को चरण स्पर्श और छोटों को प्यार। तो आप ज़रूर बताइएगा कि आज की तैयारी और जो भी आज का सारा दिन हमने जैसे भी व्यतीत किया, जो भी मैंने आपके साथ शेयर किया, आपको कैसा लगा। और दान पुण्य की चीज़ें मैंने आपको इसलिए नहीं दिखाई हैं क्योंकि ये सब मुझे अच्छा नहीं लगता है। और कान्हा जी ने जो ड्रेस पहनी है वो मैंने एक दिन पहले ही बना के रख ली थी, क्योंकि इनकी ड्रेस बनाने में भी टाइम लगता है। वो यहाँ पर लग चुका है भोग ठाकुर जी का और नीचे आ गए हैं ढोल वाले जो कि आवाज़ लगा रहे हैं कि कुछ लेके आओ, हम भूखे हैं, कुछ खिला के भेजो। तो जो अच्छा हुआ मैंने समय से खिचड़ी तैयार कर ली थी और फिर मैं नीचे गई तो मैंने देखा छः सात लोग थे। फिर सबके लिए प्लेट्स लगाई, खिचड़ी खिलाई, पानी पिलाया, सबको विदा करा और थोड़ा डांस वगैरह भी हुआ था, उसकी वीडियो मैं नहीं बना पाई। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।